सब्सक्राइब कीजी हमारा चैनल क्रेजी जिके ट्रिक और लेटेस्ट विडियो नोटिफिकेशन के लिए इस बेल आइकन को दबाएं गजी बाद आप इस current affair कीज़ का the week is वो pretty जिके ट्रिक अपलिकेशन पर कर सकते हैं और सभी current affairs और gk की pdf भीNews आप वहाँ से दाव्लोड कर सकते हैं ठीक है friends तो इस current affair का pdf भी आप वहाँ से डाउंनॕो कर सकते हैं तो चलिए हम lecture को start करते हैं देखे फ्रेंट्स हमारा पहला कुशन है हाली में IBM का नया चेर्मेन किसे न्यूक तक किया गया है तो फ्रेंट्स किसे न्यूक तक किया गया है देखे भारत के अर्विन कृष्णा को IBM का नया चेर्मेन जो है वो न्यूक तक किया गया है इन्होंने देखे किसका इस्थान लिया है गीनी रोमेती का इस्थान लिया है IBM जो है ये एक computer hardware company है इसका full form क्या होता है IBM का International Business Machines त्यान रखेगा नए chairman बने है अर्विन कृष्णा वर्ष 2018 के लिए मत्यप्रदे सरकार द्वारा दिया जाने वाला किशोर कुमार सम्मान किसे प्रदान किया गया है तो देखे हाली में वहिदार रहमान को 2018 के लिए किशोर कुमार सम्मान से सम्मानित किया गया है ठीक है friends ये एक राष्टी स्तर का सम्मान है हर साल सिनिमा के शेत्र में उतक्रष्ट योगदान के लिए ये पुरुषकार जो है वो दिया जाता है सबसे पहली बार देखिए कब दिया गया था 1997 में सबसे पहली बार दिया गया था किसे दिया गया था रिशिकेश मुखर जी को ध्यान रखेगा फ्रेंड्स इस पुरुसकार की स्थापना जो है वो किसने करीती मद्यपदे सरकार द्वारा की गई है 2018 में वहिदार रमान को दिया गया नेक्स देखिए अंतराश्टिय बोद्धिक संपदा सुचकांग 2020 में भारत का स्थान है इंटेलेक्चुल प्रॉपर्टी क्या क्या होती है जैसे की कॉपिराइट, ट्रेड मार्क, किसी चीज को पेटेंट करवाना, अपना अधिकार करना यह सब चीजे होती है इंटेलेक्चुल प्रॉपर्टी तो ऐसे 45 संकेतों को ध्यान में रखकर GIPC इसका फुलफॉम होता है ग्लोबल इंटेलेक्चुल प्रॉपर्टी कन्वेंशन इसने देखिए 45 संकेतों को ध्यान में रखकर ये इंडेक्स जो है वो जारी करा हैं जिसमें भारत को कौन सा इस्थान दिया गया हैं ध्यान रखेगा 400 इस्थान दिया गया हैं तो यहां पर A वाला अंसर जो होगा बिल्कुल सही होगा 2019 में बात करें तो 2019 में भारत को देखिए 36 रेंक प्राप्त हुई थी तो भारत देखिए 4 पाइदान गिर कर 40 वे इस्थान पर आ गया हैं सुचकांक में तो ध्यान रखेगा इस चीज़ को चलिए अगला कोशन लेते इन में से किस शहर को 5 फरवरी को युनेसको द्वारा विश्व धरोवर इस्थल का प्रमान पत्र प्रदान किया गया हैं तो फ्रेंड्स पाँच फरवरी को देखिए रादेस्थान के जैपूर को युनेसको ने विश्व धरोवर इस्थल का प्रमान पत्र जो है वो प्रदान किया हैं हम पहले भी डिसकर्स कर चुके हैं, जैपूर शहर को युनेसको ने अपने 43 सत्र में विश्व धरोवर इस्तल जो है वो गोशित किया था, तो हाली में देखिए प्रमानपत्र उसे प्रदान क्या गए हैं तो ध्यान रखिएगा, हाली में नसीम शाह टेस्ट क्रिकेट में है तो ध्यान रखिएगा, पाकिस्तान से बिलॉंग करते हैं, प्रमोध अगरवाल ने हाली में किस सारवजनिक कंपनी के चेर्मेन वो MD का पद जो है वो ग्रहन किया है, मैनेजिंग डारेक्टर का पद, तो प्रमोध अगरवाल जो है, वो कोल इंडिया के चेर्मेन और संसक्रण का उद्गाटन किया, इस एक्सपो में भारत और अन्य देशों की कंपनियों के बीच रक्षा उपकरण को लेकर कई समझोते पर हक्षताक्षर किया गएं, तो उनसे रेलेटेट देखे पॉइंट, 2020 में डिफेंस एक्सपो का ग्यारवा संसक्रण आयोजित किया बिल्कुल सही, डिफेंस एक्सपो 2020 का आयोजन लखनों में किया गया, बिल्कुल सही, डिफेंस एक्सपो 2020 की थीम, इंडिया इमर्जिंग डिफेंस मैनुफेक्टरिंग हब थी, ये भी बिल्कुल सही है, तो उपरोक्त सभी कथन जो होंगे हों, बिल्कुल सही होंगे, त को ने वो? अमेरीकी अंतरिक्ष यात्री, क्रिस्टिना कोच. क्रिस्टिना कोच जो है, वो अंतरिक्ष में सबसे लंबे समय तक रहने वाली महिला बनी है. तो यहाँ पर D-answer जो होगा, बिल्कुल सही होगा. उन्होंने देखिए अंतराश्टी अंतरिक्ष स्टेशन पर कुल 328 दिन का समय जो है वो बिताया है हाली में देखिए 6 फरवरीक को क्रिस्टिना कोज जो है वो प्रत्वी पर वापस दोटी है अंतरिक्ष में इन्होंने 328 दिन का समय बिताया है और लगबग 14 करोड किलोमेटर की यात्रा कंप्लिट करिए इससे पहले देखे रिकॉर्ड जो है वो किसके नाम था पेगी विट्सन के नाम पर था वो अंत्रिक्ष में 288 दिन रही थी तो ये भी important question है ध्यान रखेगा friends हाली में किस राजी सरकार ने मुख्यमंत्री परिवार संब्रद्दी योजना लॉंच करी है किस राजी सरकार ने हर्याना सरकार ने देखे इस योजना के तहट राज्ये के जरुवत मंद परिवारों को 6,000 रुपे तक की वित्ती साहिता जो है वह प्रदान की जाएगी और इस योजना का लाब कौन-कौन ले सकेंगे जिन लोगों की वार्षिक परिवारिक आये जो है वो 1.8 लाग से कम और जिनके पास 5 एकर से कम जमीन है ठीके वही इस योजना का लाब ले पाएंगे तो ध्यान रखेगा किस राज सरकार ने शुरू करी है हर्याणा सरकार ने चलिए अगला कोशन लेते हैं तो फ्रेंट्स देखिए तो फ्रेंट्स ये अमेरिका की अकेडमी ओफ मोशन पिच्चर आर्ट्स एंड साइंस के दुआरा प्रदान किया जाता है हाली में दुनिया के सबसे प्रतिष्टित फिल्म अवार्ड यानि 92 ओसकर अवार्ड की गोशना की गई है तो इससे रिलेटेट देखिए विजटाओं की पूरी सूची को हम अच्छे से डिस्कस कर लेते हैं बेस्ट अक्टर का अवार्ड किसे दिया गया है जोकिन फॉनिक्स को दिया गया है देखिए आउसकर अवार्ड से पिछली साल भी बहुत कोशन्स एक्जाम में पूछे गया है तो ध्यान से डेटा को देखिए याद करिएगा बेस्ट अक्टर का अवार्ड किसे दिया गया है जोकिन फॉनिक्स को दिया गया है फिल्म जोकर में शांदार अभिनाई के लिए उन्हें ये पूरुसकार जो है वो दिया गया है बेस्ट अक्टरेस की बात करें तो ये किसे दिया गया है देखिए रेनी जेलवेगर को दिया गया है जूडी फिल्म के लिए देखिए ये पुरुसकार उन्हें दिया गया है सर्वसिस्ट फिल्म की बात करें बेस्ट फिल्म की बात करें तो किसे दिया गया है ओसकर पुरुसकार पेरा साइट को दिया गया है फ्रेंड्स वेरी वेरी इंपोर्टेंट है इसके बाद Best Director की बात करें तो Bong Joon-ho को देखिए ये पुरुसकार दिया गया है इन्होंने ही देखिए Film Parasite जो है वो डारेक्ट करी थी Clear? Best Cinematography की बात करें तो ये Film 1917 को दिया गया है 1917 फिल्म जो है इसे Best Cinematography का पुरुसकार जो है वो दिया गया है Best Animated Film की बात करें तो Toy Story 4 को दिया गया है Best Documentary Film की बात करें तो वो American Factory को दिया गया है Clear? तो ये Important Important मैंने आपको बताए है एक बार देखिए ध्यान से इनको सुन लीजिए आपको ऐसे याद करने की ज़रूत नहीं है Option देखिए आपको चीजे समन्द में आ जाएगी इसके बाद Friends बात करते हैं February मंत में ही देखिए 73 बाफटा पुरुसकारों की गोशना भी की गई है British Academy of Film and Television Arts ये Full Farm होता है बाफटा का British Academy of Film and Television Arts द्वारा दिया जाने वाला एक ये वारशिक पुरुसकार है जिसे बाफटा पुरुसकार के नाम से भी जाना यादा है ये अमेरिका के आउसकर पुरुसकार के बाद दूसरा सबसे बड़ा पुरुसकार है इसमें देखिए ज़्यादा आपको याद करने की ज़रूतनी है बहुत ही सिंपल है बस एक दो चीज़े दियादा है बेस्ट फिल्म जो हे वो किसे दिया गया है जोकूल जोकर के लिए बेस्ट जोकर के लिया गया है जूड़ी फिल्म के लिए क्लियर? तो बहुत ही सिंपल है ज़्यादा इसमें आपको याद करने की ज़रूत नहीं पड़ेगी तो ये Oscar Award और BAFTA पुरुसकारों को हमने अच्छे से discuss करा है चलिए अब इनसे related कौन-कौन से question exam में बन सकते हैं वो सारे questions हम discuss करते हैं Oscar Award 2020 में Servicesist Abhineta Best Actor का Award किसे दिया गया है? तो Best Actor का Award किसे दिया गया है? जॉकिन Phonics को दिया गया है फिल्म जोकर में उनके अभिनेक के लिए उनने पुरुसकार दिया गया है Oscar Award 2020 में Servicesist Abhineta 3 Best Actress का Award किसे दिया गया है? Best Actress का Award किसे दिया गया है? चलिए अगला question लेते है बाफ्टा अवर्ड 2020 में सर्विसेस्ट फिल्म का अवर्ड किसे दिया गया है तो फ्रेंड्स बाफ्टा अवर्ड में देखिए सर्विसेस्ट फिल्म का अवर्ड किसे दिया गया है 1917 को दिया गया है Oscar Award 2020 में Best Documentary Film का Award किसे दिया गया है? Best Documentary Film देखे किसे दिया गया है? Oscar Award 2020 में Best Animated Film का Award किसे दिया गया है? किसे दिया गया है Toy Story 4 को? A.ांजर Next देखिए हाली में भारत ने संयुक्त सेन अभ्यास AJ Warrior 2020 किस देश के साथ किया है? तो भारत और United Kingdom मतलब UK के बीच में ये अभ्यास जो है वो किया गया है इस अभ्यास का आयोजन जो है वो कब से हो रहा है ध्यान रखेगा 2005 से किया जा रहा है यह इस अभ्यास का देखिए पांचवा संस्क्रन था और यह अभ्यास कहाँ पर किया गया United Kingdom मतलब Britain में किया गया इसका उद्देश क्या था उग्रवाद आतंगवाद से निपटने है तू संयुक्त रूप से पुरु अभ्यास करना यह इसका उद्देश था तो अजेय वारियर का संबन किस्से हैं भारत और ब्रिटेन B answer यहाँपर बिल्कुल सही होगा विश्व रेडियो दीवस मनाया जाता है देखिये मीडिया में रेडियो के महत्व के बारे में जागरुकता फिलाने के उद्देश से हर साल 13 फरवरी को विश्व रेडियो दीवस जो है वो मनाया जाता है तो यहाँ पर B आंसर सही होगा और 2020 में विश्व रेडियो दिवस की थीम क्या थी? रेडियो एंड डाइवर्सिटी देखें, next question उसी से related है रेडियो एंड डाइवर्सिटी ए आंसर यहाँ पर बिल्कुल सही होगा विश्व रेडियो दिवस 2020 की थीम थी हाली में राजीव बंसल को किस एरलाइन का चेयर्मेन और MD जो है वो न्यूक्त किया है तो राजीव बंसल को देखिए एर इंडिया का चेयर्मेन और MD जो है वो न्यूक्त किया गया है उन्हें दूसरी बार एर इंडिया का प्रमुग जो है वो न्यूक्त किया गया है भारत का नया वित्त सचीव हाली में किसे न्यूक्त किया गया है वेरी वेरी इंपोर्टन कोशन है बहुत ही इंपोर्टन कोशन है आने वाली एक्जाम में देखी पुछा आ सकता है कोशन हाली में अजय भूशन पांडे को भारत का नया वित्त सचीव Finance Secretary जो है वो न्यूत किया गया है वित्त सचीव जो होता है ये भारत के वित्त मंत्राले मतलब Finance Ministry का वरिष्टम I.S. अधिकारी होता है जो की मंत्राले के विबिन विभागों के काम काज को देखता है एक रुपे के नोट पर वित्त सचीव के ही हस्ताक्षर होते है अजय भूशन पांडे ने किसका इस्थान लिया है राजीव कुमार का इस्थान लिया है तो ध्यान रखेगा वित्त सचीव अजय भूशन पांडे इन में से किस भारती मुल्क के व्यक्ति को UK का वित्त सचीव फाइनेंस मिनिस्टर जो है वो न्यूक्त किया गया है यह भी important question है भारत मुल्क के देखिए रिशी सुनक को United Kingdom मतलब UK का नया वित्त मंत्री जो है वो न्यूक्त किया गया है तो यहाँ पर देखिए रिशी सुनक से आंसर नहीं आपर सही होगा UK के देखिए अगर प्राइम मिनिस्टर की बात करें तो कोन है वो Boris Johnson है तो यह चीज भी आप ध्यान रखिएगा चड़िए अगला question लेते है यश भारती आवोर्ट का संबन्द किस राज्य या केंडरशाशी प्रदेश से हैं तो फ्रेंड्स यश भारती आवोर्ट जो है यह उत्तर प्रदेश का सर्वच पुरुसकार है इसकी स्थापना कब की गई थी 1994 में इसकी स्थापना की गई थी हाली में देखिए उत्तर प्रदेश सरकार ने यश भारती पुरुसकार के इस्थान पर राज्य सांस्कृतिक पुरुसकार शुरू करने का निड़ने लिया है यह पुरुसकार जो है संगीत, कला, नरत्य, शिल्प इन सब में योगदान देने तु प्रदान किया जाएगा तो यश भारती अवार्ट का संबन किस राज जी या केंशाशी प्रदेश से हैं? उत्तर प्रदेश से हैं उत्तर प्रदेश राज जी से हैं पेशटवे फिल्म फियर अवार्ट की गोशना की गई जिसमें सर्वस्टेस्ट अभिनेता का अवार्ट की से दिया गया है सर्वस्टेस्ट अभिनेतरी का अवार्ट की से दिया गया है आलिया भट को दिया गया है और Best Director का अवर्ड किसे दिया गया है जोया अक्तर को दिया गया है इन्होंने ही देखिए Movie Gully Boy को डारेक्ट किया था तो ये चार सीज़े आप ध्यान रखेगा Very very important है साथ ही आप ध्यान रखेगा कि Gully Boy फिल्म ने 13 Film Fair Award जो है वो अपने नाम करें इस फिल्म को 13 शिणियों में नामित किया गया था और सभी 13 शिणियों में इस फिल्म ने अवर्ड जीते हैं इससे पहले देखिए Black Film ने सबसे ज़्यादा 11 Film Fair Award जीते थे तो उसका रिकॉर्ड भी देखिए ब्रेक करा है Gully Boy ने 13 Film Fair Award जो है वो अपने नाम करें तो ये देखिए मैंने आपको 65 Film Fair Award से related सारे important points बताएं अब देखिए यहाँ पर पुछ रहे हैं कि Services अभिनेता का अवर्ड किसे दिया गया है तो धियान रखिएगा Ranvir Singh को C answer 65 Film Fair Award में Services अभिनेत्री का अवर्ड किसे दिया गया Alia Bhatt को C answer 65 Film Fair Award में Services Film का अवर्ड किसे दिया गया है Services Film का अवर्ड किसे दिया गया है Gully Boy को और कितने Film Fair Award जीतें इसने 13 Film Fair Award जीतें नाडू नेडू योजना हाली में किस रажिसरकार ने लौँच कियें किस रजिसरकार ने लौँच करीं आंदरप्रदेश राजी सरकार ने लॉंच करी हैं अस्पतालों के आदूनी करण के लिए आंदरप्रदेश के मुख्यमंत्री Y.S. जगनमोहन रेड़ी ने हाली में नाडू-नेडू योजना जो है वो लॉंच करी हैं इस योजना के तहद तीन साल में सरकारी अस्पतालों का आदूनी करण जो है वो किया जाएगा तो किस राजी संबन दीते हैं योजना आंदरप्रदेश से संबन दीते हैं भारत की पहली Intercity Electric Bus सेवा किस राजी में शुरू की गई हैं तो किस राजी में देखी ध्यान रखेगा ये महाराष्ट में शुरू की गई हैं मुंबई और पूने के बीच में पहली Intercity Electric Bus सेवा जो है वो शुरू की गई हैं एक बार चार्ज करने पर ये बस जो है 300 किलोमेटर की दूरी जो है वो तै कर सकती हैं जिसा कि हमने देखिए लास्ट एयर बजट में भी देखा था कि सरकार जो है वो इलेक्ट्रिक विहिकल पे ज़्यादा फोकस कर रही है तो उसी में देखिए पहला कदम ये भारत की पहली Intercity Electric Bus सेवा जो है वो महाराष्ट में शुरू की गई है Soil Health Card Scheme भारत सरकार ने किस वर्ष शुरू की तो फ्रेंट्स देखिए हाली में 19 फरवरी को Soil Health Card दिवस के रूप में मनाय जाने की सरकार ने गोशना करी है Soil Health Card Scheme जो है सरकार ने 19 फरवरी 2015 को लांच करी थी इस योजना के तहद देखिए मिट्टी की उपजाउता का पता लगा जाता है जिससे किसानों को खेत में कितना फर्टिलाइजर, कितना उर्वरक की मात्रा डालनी है इसका उन्हें पता लगता है तो ये स्कीम कब शुरू की गई थी? 2015 में तो D आंसर यहां पर सही होगा हाली में 12 सरकार ने देखिए 19 फरवरी को Soil Health Card Day मनाने की गोशना करी है हाली में किसे अफगानिस्तान का राश्पती चुना गया है तो देखिए अफगानिस्तान का राश्पती हाली में किसे चुना गया है अश्रफ गनी को चुना गया है दूसरी बार देखिए वो अफगानिस्तान के राश्पती चुने गया है इन में से किसे हाली में गठित राम मंदिर निर्मान समीती का अध्यक्ष जो है वो नियुक्त किया गया है ये भी देखिए important question है किसे नियुक्त किया गया है निर्मान समीती का अध्यक्ष जो है वो नियुक्त किया गया है हाली में इसकी गोशना की गई साथी friends ध्यान रखेगा राम मंदिर ट्रस्थ का अध्यक्ष जो है वो किसे नियुक्त किया गया है नत्य गोपाल दास को नियुक्ति किया गया है निर्मान समीती के अध्यक्ष देखिए नरपेंदर मिश्रा को और राममंदी ट्रस का अध्यक्ष जो है वो नत्य गोपाल दास को नियुक्ति किया गया है दोनों चीज़े आप ध्यान रखेगा दोनों में confuse मत होईएगा ठीके चलिए अगला question लेते हैं हाली में Asia कुष्टी Championship 2020 का आयोजन कहां पर किया गया तो friends Asia कुष्टी Championship 2020 से related पहले सारे point डिसकस कर लेते हैं उसके बाद में इन questions को हम solve करेंगे Asia कुष्टी Championship 2020 को 18 फर्वरी से 23 फर्वरी के बीच में नई दिल्ली भारत में आयोजन किया गया पदक तालिका की बात करें तो देखे पहले इस्तान पर कोन राएं जापान राएं दुसरे इस्तान पर इरान राएं और तीसरे इस्तान पर राएं बारत भारत ने देखे इस Championship में कुल सबसे जादा 20 पदक जीते हैं जिसमें 5 गोल्ड, 6 सिल्वर और 9 ब्रॉंज मिडल जीते हैं इसमें देखे दो चीज़े आप ध्यान रखेगा रवी कुमार दैया ने पुरुशोक के 57 किलोगरम भारवर्ग में गोल्ड मिडल जीता हैं और मैईलाओं में द्यान रखेगा दिव्या काकरन ने 68 किलोगरम भारवर्ग में गोल्ड मिडल जीता हैं कहां पर आयोजित की गईती है? नई दिल्ली भारत में आयोजित की गई थी चेंपेंशिप चलिए अब कोशन की तरब चलते हैं और सारे कोशन को हम सौल करते हैं हाली में एशियाई कुस्ती चेंपेंशिप 2020 का आयोजिन कहां पर किया गया तो फ्रेंट्स कहां पर किया गया? भारत में आयजन किया गया इसका एशिया एक उस्ती चेंपेंशिप 2020 में भारत का पदक तालिका में स्थान रहा भारत का देखिये पदक तालिका में कौन सा स्थान रहा? तीसरा स्थान रहा है पहले स्थान पर कोन रहा है जापान रहा है दिव्या काकरन ने किस भार्ग वग में सोन पदक जिता है दिव्या काकरन ने देखिए मैलाओं के 68 किलोग्राम भार्ग वग में सोन पदक जिता है यह अंसर सही होगा चलिए अगला कुशन लेते हैं इन में से किस राजी सरकार ने 20 फरवरी को अपना राज इस्थापना दिवस मनाया है। मिजोरम, अरुनाचल प्रदेश, देखिए याँ पर मिजोरम और अरुनाचल प्रदेश दोनों ने 20 फरवरी को अपना राज इस्थापना दिवस जो है वो बनाया है। तो C आंसर सही होगा हाली में संयुक्तराज समर्थित की एक रिपोर्ट में Sustainability Index के मामले में भारत को इस्थान दिया गया है हाली में देखिए विश्वस्वास संगटन WHO और UNICEF के द्वारा दो इंडेक्स जारी की गए है पहला कौन सा? Sustainability Index जिसमें भारत को सित्योत्तरवी रेंग प्राप्तूवी है ये इंडेक्स जो है प्रती व्यक्ति कारबन उत्सर्जन से संबन दीते है Sustainability Index इसके बाद देखिए उन्होंने सेकेंड इंडेक्स लॉंच करा है Global Flourishing Index इसमें भारत को कौन से रेंग दी गई है? एक्सो इकत्योत्तरवी रेंग दी गई है मतलब बच्चों के स्वास्त एवं खुशाल जीवन के मामले में भारत को एक्सो इकत्योत्तिस वी रेंग पर रखा गया है और Sustainability Index के मामले में भारत को सित्योत्तरवी रेंग दी गई है दोनों चीज़ आप ध्यान रखेगा वेरी वेरी इंपोर्टेंट है संयूक्तर राष्ट समर्थित की एक रिपोर्ट में Flourishing Index में भारत को क्या इस्थान दिया गया है Flourishing Index के मामले में मतलब बच्चों के स्वास्त एवं खुशाल जीवन के मामले में भारत को 131 वी रेंग पर रखा गया है C आंसर यहां पर बिल्कुल सही होगा चर्चा में रहे रितेश अगरवाल इनमें से किस कंपनी के संस्था पकें देखे रितेश अगरवाल जो है वो ओयो होटल के संस्था पकें यह आंसर यहां पर सही होगा हुरुन ग्लोबल रिच लिस दोजार बीस के अनुसार रितेश अगरवाल जो है हाली में दुनिया के दूसरे सबसे युवा अरब पती बन गए है तो देखे सुरक्यों में रहे हाली में यह तो रितेश अगरवाल ओयो होटल के संस्था पकें 24 साल की उम्र में देखिये उनकी संपत्य कितनी है 1.1 बिलियन डॉलर ओके फ्रेंट्स तो रितेश अगरवाल ओयो होटल के संस्था पकें राश्टी विज्यान दिवस मनाया जाता है राश्टी विज्यान दिवस कब मनाया जाता है हर साल 28 फरवरी को राश्टी विज्यान दिवस मनाया जाता है विज्यान के महत्व के प्रती जागरुकता फिलाने के उद्देश से राश्टी विज्यान दिवस जो है वो मनाया जाता है साती ध्यान रखेगा ये दिन रमन प्रभाव की खोज की स्मरती में मनाया जाता है इसी दिन सिवी रमन ने 1928 को रमन प्रभाव की खोज की थी ठीके 28 फरवरी 1928 को इसी लिए उसकी स्मरती में 28 फरवरी को राष्टी विज्ञान दिवस जो है वो मनाया जाता है तो फ्रेंट्स इस बार देखिए राष्टी विज्ञान दिवस की थीम क्या थी विज्ञान में मैला है वुमेन इन साइन्स ये इस बार की थीम थी तो यहाँ पर ए आंसर बिल्कुल सही होगा इंद्रधनुष युद्ध अभ्यास का संबन्द किन दो देशों से हैं तो देखिए इंद्रधनुष युद्ध अभ्यास का संबन्द किन दो देशों से हैं भारत और यूके से हैं ब्रिटेन से हैं हाली में भारत और ब्रिटेन के बीच में इंद्रधनुष युद्ध अभ्यास के पांचवे संसक्रण का अयोजन किया गया। भारत और ब्रिटेन के अन्य युद्ध अभ्यास की बात करें, तो अजय वारियो जो अभी हमने डिसकस करा इस से पहले, कौंकन नो सेना अभ्यास, ये सारे अभ्यास जो होते हैं, ये भारत और UK मतला ब्रिटेन के बीच में किये जाते हैं, ठीक है, इंद्रदनुश युद् जिसे मोटेरा स्टेडियम भी का जाता हैं, वीश्व का सबसे बड़ा क्रिकेड इस्टेडियम है, इसका निर्मान जो है, वो 2016 में शुरू हुआ था, हाली में इस स्टेडियम में नमस्ते ट्रम कारियकरम का आयोजन किया गया, तो ध्यान रखेगा वेरी वेरी इंपोर्ट सर्दार पटेल स्टेडियम या फिर इसे बोला जाता हैं, मोटेरा स्टेडियम कहां पर इस्तिते एमदबाद में इस्तिते हैं, भारती एक रशी अनुसंदान परिशत द्वारा अंतराश्टी केला सम्मेलन का आयोजन की शहर में किया गया, तो देखे तमिलनाडू के तीर पल्ली में किया गया, चली अगला कोशन लेते हैं, इन में से कौन सा देश हाली में भारत का सबसे बड़ा व्यापारिक साज़ेदार मतलब बिजनेस पार्टनर बन गया हैं, तो कौन बन गया हैं देखे भारत का सबसे बड़ा व्यापारिक साज़ेदार अमेरिका बन गया अमेरिका जो है चीन को पचाड कर भारत का सबसे बड़ा व्यापारिक साज़दार बन गया है हाली में Ministry of Commerce के डेटा के अनुसार 2018-19 में भारत और अमेरिका के बीच में लगबग 89 अरब डॉलर का व्यापार हुआ है वहीं इसी दोरान चीन के साथ भारत का द्वीपक्षी व्यापार जो हुआ है वो कितना हुआ है 87.1 अरब डॉलर का हुआ है तो देखिए अमेरिका जो है वो भारत का सबसे बड़ा व्यापारिक साज़दार बन गया है बिजनेस पार्टनर बन गया है तो ध्यान रखेगा इस चीज़ को भारत के किस ग्रेंड मास्टर ने चोतिसवे कांस ओपन शत्रन स्टूनामेंड का खिताब जिताएं किसना जिताएं फ्रेंड्स डी गुकेश ने बी, गुकेश ने 34-WAY कांस ओपन शत्रंस चुनामिन का किताब जीताएं ठीक है, फ्रिंट्स? अमेरिकी राश्पती, डोनाल्ड टरम्प की भारत यात्रा के संदर्ब में सही कतन हैं तो हाली में देखिए अमेरिका के राशपती डोनाल टरम भारत यातर पर आये थे तो उससे related हम देखिए सारे point डिसकस करते हैं राशपती रहते हुए ये उनकी भारत में पहली यातरा थी बिल्कुल सही पहली बार देखिए राशपती रहते हुए डोनाल टरम जो है वो भारत आये थे नमस्ते टरम्प कारिकरम का आयोजन सरदार पटेल स्टेडियम एमदाबाद में किया गया बिल्कुल सही इस भारत यातरा की शुरुआत एमदाबाद से की गई थी बिल्कुल सही वो प्रोक्त सभी कतन जो होंगे यहाँ पर सही होंगे साथी इस दोरान भारत और अमेरिका के बीच तीन अरब डॉलर का एक रक्षा समदोता भी हुआ है भारत अमेरिका से 24 MH60 रोमियो हलिकॉप्टर जो है वो खरीदेगा तो ये चीज भी आप ध्यान रखिएगा अमेरिका के राश्पति डोनाल टरम भराद यातरा से संबंदी हमने सारे पॉइंट डिसकस करें चलिए अगला कोश्चन लेते हैं मारिया शारापोवा निम्न में से किस खेल से संबंदी थे हैं तो फ्रेंट्स देखिए मारिया शारापोवा जो है वो टैनिस से संबंदी थे हैं हाली में देखिए रूस की प्रसिद्ध टैनिस खिलाडी मारिया शारापोवा ने सन्यास की गोशना की हैं तो ध्यान रखिएगा डॉक्टर राजेंद्र कुमार पचोरी का हाली में निदन हो गया वो थे देश के देखिए प्रसिद्ध परियावरण विद डॉक्टर राजेंद्र कुमार पचोरी का हाली में निदन हो गया है तो कौन थे देखिए परियावरण विद थे वो खिलाडी जोशना चिनपपा और सोरब घोशाल किस खेल से संबन दीते हैं? तो फ्रेंट्स देखिए हाली में चर्चा में रहे ये जोशना चिनपपा मैला वर्ग में और सोरब गोशाल ने पुरुश वर्ग में सित्योत्तरवी राष्टी स्क्वेश चेंपेंशिप का किताब जीता हैं तो किस स्केल से संबन दीते हैं देखिए हैं स्क्वेश से संबन दीते हैं ये आंसर यहाँ पर सही होगा चलिए अगला कुशन लेते हैं हाली में भारत के किस इस्तान पर लीथियम का 14,100 अ का बंडार खोजा गया हैं तो भारती परमानौ उर्जय आयोक के अनुसंदान करता हुणने मांधिया में 14,100 अ के लीथियम बंडार की खोज करी हैं कहाँ पर मांधिया में सिए अँसर यहाँ पर सही होगा मांडिया जो है ये करनाटक में बैंगलूर्ट से लगबग 100 किलोमेटर दूर इस्ती थे कहाँ पर इस्ती थे हैं करनाटक में इस्ती थे लीथियम जो है ये एक दुरलब धातू हैं मेटल हैं इसका उप्योग मुख्य रूप से इलेक्ट्रिक वहिकल की बैटरी के निर्मान में किया जाता हैं भारत जो है वो देखिए इलेक्ट्रिक वहिकल पे ज़्यादा फोकस कर रहा हैं तो उस दुर्ष्ट्रिकों से काफे इंपोर्टेंट बात हैं कि भारत के पास में लीथियम का बंडारन जो है वो खोजा गया है ठीके मांडिया ध्यान रखेगा करनाटक में इस्ती थे विश्व केंसर दिवस मनाया जाता हैं हर साल चार फरवरी को मनाया जाता है 2020 में देखिए बिस्वा विश्व केंसर दिवस जो है वो मनाया गया है और इस बार इसकी थीम क्या थी I am and I will ये इस बार की इसकी थी खिलाडी रानी रामपल संबन दी थे Very very important है ये question भी हाली में रानी रामपल को World Games Athlete of the Year 2020 पुरुसकार से संबन दी रानी रामपल को संबन दी रानी रामपल जो है ये देखिए भारती मैला होकी टीम की कप्तान है C answer यहां पर सही होगा किस केल से संबन दी थे हैं होकी से संबन दी थे साती रानी रामपल को इस साल पदम श्री पुरुसकार से भी सम्मानित किया गया है तो उस दरश्ट्री कौन से देखिए काफे important question है इन में से कौन फूटबॉलर 1000 अंतराश्टी मेच खेलने वाले दुनिया के एक मातर खिलाडी बने है क्रिस्टियानो रोनाल्डो C answer यहां पर सही होगा दिल्ली विदानसभा चुनाव हाली में पूरे हुए राच्चे विदानसभा में कितनी सीटों पर मद्दान कराए गए तो हाली में देखिए दिल्ली विदानसभा चुनाव कंप्रिट हुए तो इस से related points ध्यान रखेगा दिल्ली विदानसभा में देखिए कुल कितनी सीटों पर मद्दान हुए 70 सीटों पर मद्दान हुए बहुमत के लिए देखिए आकला चाहिए था 36 और आम आदमी पार्टी ने कितनी सीटे प्राप्त करीए 62 सीटे प्राप्त करीए और BJP को कितनी सीट मिली है, 8 सीट मिली है और अर्विन के जरिवाल ने देखिए दिल्ली के CM के रूप में तिसरी बार शपत लिए तो ये सारे पॉइंट ज्यान रखेगा तो कितनी सीटों पर देखिए मद्दान किये गएते 70 सीटों पर मद्दान किये गएते दिल्ली विदान सभा चुनाओ 2020 में आम आदमी पाटी ने कितनी सीटे जीती है तो कुल कितनी सीटे जीती है, देखिए 62 जीती है इससे पहले देखिए 2015 में जो चुनाओ वा था उसमें उन्होंने 67 सीट जीती थी और इस बार कितनी जीती है, 62 सीट जीती है मुख्यमंत्री बने थे फिर उन्होंने रिजाइन कर दिया था फिर 2015 में चुना हुए फिर वो मुख्यमंत्री बने और 2020 में देखिए हाली में अभी उन्होंने दिली के मुख्यमंत्री के रूप में शपत लिए तो तीन बार देखिए दिली के मुख्यमंत्री बने अंडर 19 क क्रिकेट प्रत्योगीता 2020 का किताब जो है वो किस टिम ने जिता है बंगलादेश ने जिता है बंगलादेश ने देखे पहली बार ये खिताब जिता है फाइनल जो हुआ था भारत और बंगलादेश के बीच में हुआ था और बंगलादेश ने इस किताब को देखिए जिता ह हाली में Geological Survey of India ने भारत के किस इस्थान पर 5806 टन स्वण आयसक के भंडार का पता लगाया है वेरी वेरी इंपोर्टेंट कोशन है बहुत ज़दा सुर्क्यों में रहा ये कोशन देखिए कहां पर पता लगाया है Geological Survey of India ने सोन भद्र जिले में तो यहां पर ए आंसर जो होगा बिल्कुल सही होगा सोन भद्र जिला जो है ये चार राज्यों से सटा हुआ है मद्यप्रदेश, चतिसगर, बिहार और जारखन सोन भद्र में Geological Survey of India ने 5806 टन स्वण आयसक के भंडार का पता लगाया है वेरी वेरी इंपोर्टेंट है ध्यान रखेगा इस चीज़ को चलिए अगला कोशन लेते हैं हाली में उत्रपदेश सरकार ने वित्ति वर्ष 2020-21 के लिए कितने लाग करोड रुपे की राशी का बजट जो है वो पेश किया है उत्रपदेश के राजवित्त मंत्री कोन है? सुरेश खन्ना है उन्होंने देखिए 5.25 लाग करोड रुपे का बजट पेश किया है यह उत्रपदेश के इतियास का अब तक का सबसे बड़ा बजट है टोक्यो ओलंपिक 2020 का मोटो हाली में जारी किया गया वो है तो देखिए टोक्यो ओलंपिक 2020 का मोटो जारी किया गया क्या है मोटो? युनाइटेड बाई इमोशन यह आंसर यहां पर सही होगा यह मोटो जो है खेलों के इस्थान के अलावा पूरी सीठी में लिखा जाएगा टोक्यो ओलंपिक की शुरुआत देखिए जुलाई 2020 में होनी है तो उसी के लिए देखिए मोटो जो है वो हाली में जारी किया गया है युनाइटेड बाई इमोशन वर्ल्लेंग्वेज डेटाबेस द्वारा जारी रिपोर्ट के अनुसार विशु में तीन सबसे ज़्यादा बोली जाने वाली भाषा क्रमशा है तो देखिए हाली में वर्ल्लेंग्वेज डेटाबेस ने एक रिपोर्ट जारी करी है जिसमें विशु में तीन सबसे ज़्यादा बोली जाने वाली भाषा कुन-कुन सी है सबसे पहले नमबर पर आती है देखिये अंग्रेJी सेकेंड नमबर पर आती हैं चाइनिज लेंग्वेज मन्दारिन और तिसरे नमबर पर आती है हिंदी तो यहाँ पर एंसर जो होगा? वो बिलकुल सही होगा भारत में देखिए हिंदी के बाद सबसे ज़्यादा आप बोली जाने वाली भाशा कोन सी हैं बंगाली हैं जो कि विश्व में सात्वे स्थान पर आती हैं ये चीज भी आपको पता होना चाहिए अंतराश्टिये मात्रभाशा दिवस मनाया जाता हैं तो देखिए हर साल 21 फरवरी को अंतराश्टिये मात्रभाशा दिवस जो है वो मनाया जाता हैं भाशा और सांस्क्रतिक विवित्ता को प्रोसान देने के उद्देशि से ये दिवस जो है वो मनाया जाता हैं कम्पिटर वेग्यानिक लेरी टेसलर का हाली में निदन हो गया उन्होंने विक्सित किया था तो लेरी टेसलर ने ही देखिए कट कॉपी पेस्ट कमांड जो है उसका विकास किया था तो यहाँ पर ए आंसर सही होगा कट कॉपी पेस्ट बनाने वाले लेरी टेस्टलर का देखिया हाली में निदन हो गया है हाली में खोजी गई क्रोसपेडो ट्रॉपिस ग्रेटा थनबर्ग किसकी एक नई प्रजाती का नाम है तो देखिये ब्रुनेई में विग्यानिको ने घोंगे की एक नई प्रजाती की खोच करी है विग्यानिको द्वारा इस प्रजाती का नाम जो है वो परियावरण एक्टिविस्ट ग्रेटा थनबर्ग के नाम पर रखा गया है क्रोसपेडो ट्रॉपिस ग्रेटा थनबर्ग तो गोंगे की एक प्रजाती है आगे देखिए फ्रेंड्स बजट से related हम question solve करेंगे चुंकि ये February मन्त में देखिए complete to be activity है तो इस से related सारे question जल्दी से हम revise कर लेते हैं budget पे मैंने already video बना रखा है अगर आपने वो नहीं देखा है तो description box में मैंने link दे रखा है आप वहाँ से वो वीडियो देख सकते हैं काफे important वीडियो है आने वाली exam में जरूर वहाँ से question जो है वो पुछा जाएगा तो जल्दी से हम देखिए questions को revise कर लेते हैं वर्ष 2021 के लिए केंदरी बजट को लोकसवा में किस ने प्रस्तूत किया तो 2020 के लिए केंदरी बजट को लोकसवा में देखिए निर्मला सीता रमण ने प्रस्तूत किया था आजात भारत का देखिए सबसे लंबा बजट भाषन रा दो गंटे 40 मिनिट का वर्तमान में भारत का विश्व की सबसे बड़ी अर्थवेवस्तावाले देशों में स्थान है बारत का देखिए विश्व में सबसे बड़ी अर्थवेवस्तावाले देशों में स्थान कौन सा आता है पांचवा आता है पहले चटवे स्थान पर ता भारत अब वहां से सरकार ने देखिए लक्ष लिया है तो पशुओं में देखने को मिलता है ब्रुसेलोसिस रोग, साथ ही देखिए सरकार ने भेड़ बक्रियों में होने वाले PPR रोग को भी 2025 तक खत्म करने का लक्ष लिया है, PPR का फुल फॉर्म क्या होता है, पैस्टिडेस, पैटिडस, प्रोग्राम शुरू किया है, देखिए 2025 तक TB को खत्म करने के लिए TB हारेगा देश जितेगा प्रोग्राम जो है सरकार ने शुरू किया है, B आंसर, सरकार ने निर्विक योजना शुरू की जिसका संबन्द है, निर्विक योजना देखिए सरकार ने शुरू करी निर्या बूलियन एक्षेंज की स्थापना की जाएगी C answer बारत सरकार इनमें से किस पुरा तत्विक स्थान को आइकोनिक स्थान में परिवर्तित नहीं करेगा तो इस बजट में देखिए सरकार ने पांच पुरा तत्विक स्थान को आइकोनिक स्थान में परिवर्तित करने की बात गई थी तो कौन-कौन सी देखिए पहला राखीगड जो कि हरेणा में इस्तिते हैं हस्तिनापूर उत्तरपदेश में इस्तिते हैं शिव सागर असम दोलाविर जो कि गुजरात में इस्तिते हैं और अधिचनलूर जो कि तमिल्णाडू में इस्तिते हैं तो उप्षन देखिए राखीगड़ी को बिल्कुल सही हस्तिनापूर को बिल्कुल सही दोलाविर को भी बिल्कुल सही द्वारका को देखिए द्वारका को आइकोनिक स्थान में परिवर्तित करने की बाद सरकार ने नहीं करी है बारा सरकार जन जाती संग्राले की स्थापना किस स्थान पर करेगा तो भारा सरकार जो है जन जाती संग्राले की स्थापना कहां पर करेगा राची में करेगा जारकान इस्तित राची में जन जाती संग्राले की स्थापना की जाएगी भारास सरकार समुद्री संग्राले की स्थापना की सिस्थान पर करेगी तो भारास सरकार जो है समुद्री संग्राले की स्थापना कहां पर करेगी गुजरात के लोथल में C answer चलिए अगला कुशन लेते हैं बजट में प्रसूत किये गए 19-20 में भारत का राजकोशी घटा जो राव वो कितना राए 3.8% राए और लक्ष कितना लिया गया था 3.3% का लिया गया था तो यहाँ पर B अंसर और 2020-21 के लिए जो देखे टारगेट लिया गया है राजकोशी घटे का वो कितना लिया गया है थीक है यह चीज भी आप ध्यान रखेगा भारत सरकार को GST से कितनी परतिशत आए प्राप्त होती है भारत सरकार को देखिए GST से 18 परतिशत आए जो है वो प्राप्त होती है यह अंसर नेक्स्ट कोशन लेते हैं भारा सरकार ने बजट के दोरान किस टेक्स को पूरी तरह से खत्म कर दिया है तो भारा सरकार ने देखिए DDT Dividend Distribution टेक्स को पूरी तरह से खत्म कर दिया है DDT क्या होता है देखिए बजट वाल लेक्चर में अच्छे समझा चुका हूँ मैं आपको अगर आपको नहीं समझ में आ रहा है तो एक बाल लेक्चर देख लिजिए महाँ पर मैंने इसको समझा रखा है बजट के दोरान भारा सरकार ने किस सरकारी बेंक में अपनी पूरी हिस्सदारी खत्म करने की गोशना करी है तो देखिए सरकार जो है IDBI बेंक में अपनी पूरी हिस्सदारी जो है वो खत्म करेगा 46.46% की हिस्सदारी है गवर्मेंट की अभी तो वो पूरी तरीके से खत्म कर देगा B. आंसर सरकार के द्वारा वेकल पिक तोर पर दी गई नई इंकम टेक्स लेप के संदर में कौन सा कतन गलत है 5 लाग से 7.5 लाग तक की सालाना इंकम पर 10 परतिशद टेक्स लगेगा बिल्कुल सही साड़े साथ से लेकर 10 लाग तक की सालाना इंकम पर 15% टेक्स लगेगा बिल्कुल सही 10 लाग से साड़े बारा लाग तक की सालाना इंकम पर 20% टेक्स लगेगा बिल्कुल सही साड़े बारा लाग से उपर सालाना इंकम पर 30% टेक्स लगेगा ये कथन गलत है साड़े बारा लाग से लेकर पंदरा लाग तक की सालाना इंकम पर 25% टेक्स लगेगा वो पंदरा लाग से उपर सालाना इंकम है तो उस पे 30% टेक्स लगेगा तो यहाँ पर देखिए D वाला जो अप्शन है वो गलत है वर्ष 2021 के केंदरी बजट में रक्षा बजट रखा गया रक्षा बजट कितना रखा गया इस साल 3.37 लाग करोड रुपीज बी आंसर यहाँ पर सही होगा 6% की व्रद्धी देखने को मिली है रक्षा बजट में तो फ्रेंड्स देखिए यहाँ पर हमारे फेब्ररी मन्त के सभी इंपोर्टेंट करन्ट अफेर कंप्लीट होते हैं अगर आपको देखिए इस वीडियो का PDF डाउनलोड करना है तो क्रेजी दिके ट्रिक का अप्लिकेशन डाउनलोड कर लिजिए वहाँ पर हमने option दे रखा है तो फ्रेंड्स आपको यह वीडियो काफी पसंद आया होगा अगर अच्छा लगाए तो प्लीस वीडियो को लाइक करिए शेर करिए और कमेंट करके ज़रू बताइएगा कि वीडियो कैसा लगा अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रहे हैं तो सब्सक्राइब भी कर लिजिए क्योंकि इस तरीके के बेनेफिशल वीडियो जब भी मैं अपलोड करूँगा आपको उसका बेनेफिट मिलता रहेगा तो फ्रेंड्स मिलते हैं अगले वीडियो में जय हिन जय भारत